सुप्रभात प्यारे बच्चों प्यारे बच्चों, आज हम हमारी हिंदी की WRKSHEET में कार्य करेंगे। आप इसका पेज नंबर, आप इसका page number one two four, one hundred twenty four open करेंगे। शब्द रचना चार अक्षर पढ़ो और लिखो। प्यारे बच्चों, आज हम क्या करेंगे, आज हम यहाँ पर हमें चार वर्णों वाले शब्द दिए गए हैं, हमें क्या करना है, इन्हें देख देख कर यहाँ पर लिखना है। इन्हें पढ़ते भी जाएँगे और लिखते भी जाएँगे। सबसे पहला शब्द हमें चार वर्णों वाला कौन सा दिया गया है जो बिना मात्रा का है, उपवन। तो यहाँ पर हम लिखेंगे उ प व न, उपवन। शरबत, शरबत। तो यहाँ पर हम लिखेंगे श र ब त, शरबत। इसी तरह से आप चार वर्णों वाले शब्द लिखते जाएँगे। बचपन, बचपन। यहाँ पर हम लिखेंगे ब च प न, बचपन। अगले शब्द देखेंगे आप कौन से देंगे हमें, झटपट। यहाँ पर हम लिखेंगे झ ट प ट, झटपट। अगले शब्द देखेंगे आप कौन से दिए गए हमें, अदरक, अदरक। अ द र क, अदरक। ब र ग द, बरगद। ब र ग द, बरगद। तो प्यारे बच्चों, आज हमने चार वर्णों वाले हमने शब्द पढ़ना सीखे और उसे हम लिखना सीखे। तो आपसे हम इसी तरह से इस कार्य को पूरा करेंगे। अब सीखेंगे हम चार अक्षरों वाले शब्द। सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे करें। प्यारे बच्चों, हमें यहाँ पर वाक्य दिया गया, दिया गया है, लेकिन यहाँ पर बीच में कुछ जगह खाली दी गई है हमें। तो क्या करना है, हमें वाक्य पूरा करना है। यहाँ पर हमें इस तरह से दो अलग-अलग, अ, शब्द दिए गए हैं, तो आपको सही शब्द इन दोनों में से क्या करना है, चुनकर यहाँ पर लिखना है। जैसे रजत, क्या करना है, खाली जगह है और लिखा है कर, तो क्या कर, कसरत कर या अजगर। तो क्या लिखेंगे हम, रजत कसरत कर। तो यहाँ पर हम लिखेंगे क स, र, त, कसरत। अगला वाक्य देखेंगे आप कौन सा दिया गया हमें पहन। और यहाँ पर हमें दो अलग अलग शब्द दिए गए हैं। हमारा अगला वाक्य है, यहाँ पर जगह खाली और यहाँ पर लिखा है पहन। तो क्या पहन? थर्मस या अचकन? तो हम लिखेंगे अचकन। अ, च, क, न, अचकन, पहन। अगला वाक्य देखेंगे आप, यहाँ पर जगह खाली और यहाँ पर लिखा है पर चढ़, टमटम पर चढ़ या झटपट। तो क्या आएगा? टमटम पर चढ़। यहाँ पर हम लिखेंगे ट, म ट, म, टमटम पर चढ़। अगला वाक्य देखेंगे आप, यहाँ पर जगह खाली है और यहाँ पर लिखा है चख। तो क्या चख? शरबत, शर, बरगद या शरबत? तो क्या चख, क्या चखते हैं हम? शरबत। तो यहाँ पर हम लिखेंगे श, र, ब, त, शरबत। अगला वाक्य देखेंगे आप, कौन सा दिया गया हमें? यहाँ पर जगह खाली है, मत कर। क्या मत कर? मर्दन या गड़बड़? तो हम लिखेंगे गड़बड़। ग, ड़, ब, ड़, गड़बड़ मत कर। तो प्यारे बच्चों, आज हमने क्या किया? आज हमने सही शुद्ध, आज हमने सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे करे। तो आपसे हम इसी तरह से इस कार्य को पूरा करेंगे। अब सीखेंगे हम, अब सीखेंगे हम चित्र को देखकर नाम लिखिए। यहाँ पर हमें चित्र दिए गए, हमें क्या करना है? चित्र देखकर इनके नाम लिखना है। जैसे पहला चित्र देखें आप, किसका दिया गया है हमें? हल। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ह, ल, हल। अगला चित्र देखेंगे आप, किसका दिया गया हमें? कमल का। ये दो वर्णों वाला शब्द है और यह तीन वर्णों वाला। क, म, ल, कमल। अगला चित्र देखेंगे आप, किसका दिया गया हमें? बस का। तो ब, स, बस। अगला चित्र देखेंगे आप, किसका दिया गया हमें? कलम का। तो यहाँ पर हम लिखेंगे क, ल, म, कलम। अगला चित्र देखेंगे आप, किसका दिया गया हमें? नल का। तो यहाँ पर हम लिखेंगे न, ल, नल, नल। तो प्यारे बच्चों, आज हमने चित्र देखकर उनके नाम लिखे, तो आप सेम इसी तरह से इस कार्य को पूरा करेंगे। अब सीखेंगे हम, यहाँ पर भी हमें क्या करना है, यहाँ पर भी हमें चित्र देखकर उनके नाम लिखना है। यहाँ पर आप देखिए किसका चित्र दिया गया हमें, किसका चित्र है यह? बरगद का। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ब, र, ग, द, बरगद। अगला चित्र देखेंगे आप किसका दिया गया हमें? महल का। तो यहाँ पर हम लिखेंगे म, ल, महल। अगला चित्र देखेंगे आप किसका दिया गया हमें? शलजम का। तो यहाँ पर हम लिखेंगे श, ल, ज, म, शलजम। अगले चित्र देखेंगे आप किसका दिया गया हमें? पतंग का। तो यहाँ पर हम लिखेंगे प, त, अंकी बिंदु, ग, पतंग। अगले चित्र देखेंगे आप किसके दिए गए हमें? बर्तन के। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ब, र, त, न, बर्तन। तो प्यारे बच्चों, आज हमने क्या सीखा? आज हमने चित्र देखकर उनके नाम लिखे। तो आपसे इसी तरह से इस कार्य को पूरा करें। तो आपसे हम इसी तरह से इस कार्य को पूरा करेंगे। आज हमारी हिंदी की WRKSHEET भी पूरी हो चुकी है। तो जिन बच्चों ने अपना वर्क कंप्लीट कर लिया है, वेरी गुड। लेकिन जिन जो बच्चे अपना वर्क कंप्लीट नहीं कर पाए हैं वह इसे पूरा करेंगे आप, और आप सभी अपना गृह कार्य नियमित करेंगे और सफाई से करेंगे।